Hello everyone, first let me wish you all the best for your today's results. Results तो आ जाएगा और उसके साथ साथ आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको रिजल्ट में देखने पड़ेंगे, क्या क्या है कि नहीं। पहला बात, आप क्या सारे पेपर में क्लियर किए या नहीं? सर पता कैसे चलेगा? सेमेस्टर क्लियर्ड लिखा हुआ रहेगा, क्योंकि आपका फर्स्ट रिजल्ट है तो आपको एक्सपीरियंस नहीं है इस मैटर में, तो मैं आपको इसको क्लैरिफाई कर देता हूँ। सेकेंड चीज, सर रिजल्ट में कितना पासिंग मार्क्स है? देखिए पास मार्क्स आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज मत होइएगा। बहुत लोग होते हैं देखते सर मेरा पास है फिर भी सेमेस्टर क्लियर्ड नहीं दिखा रहा है। अगर आपका सप्ली होगा किसी भी पेपर में तो वहां पे लिखा रहेगा सेमेस्टर not cleared. अब इंडिविजुअली पेपर में पता कैसे चलेगा सर मैं किस में फेल हुआ हूँ या किस में क्लियर अच्छा नंबर आया है? देखिए जिसमें आप फेल हुए होगे उसका कारण ये हो सकता है कि आपको थियोरेटिकल पेपर जो आप लिख के आते हो उसमें आपको 24 चाहिए, राइट? 80 में से आपको 24 चाहिए एंड इंटरनल्स में आपको 20 में 30% that is 6 number चाहिए। ये दोनों मिला के आपके आने चाहिए, मतलब 24 पेपर पे होना चाहिए, 6 इंटरनल पे होना चाहिए, तभी आप पास होगे। अगर ऐसा होता है कि आपका ओवरऑल 35 या 40 या 50 है या जो भी नंबर है, लेकिन अगर आपके इंटरनल में 6 से कम है या फिर आपकी जो थियोरेटिकल पेपर है उसमें 24 से नीचे है, राइट, तो आप सेमेस्टर क्लियर नहीं माने जाओगे, मतलब आपका सप्ली आ जाएगा। नेक्स्ट सवाल, क्या सर सप्ली अगर मान लीजिए आ जाता है तो इसका मतलब मैं सेमेस्टर 2 नहीं देख सकता, नहीं दे सकता एग्जाम? नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। सीयू एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप सेमेस्टर टू सेमेस्टर आगे बढ़ते जाओगे, लेकिन यस आपको ये पेपर वापस से देना होगा। सर कब देना होगा? कब देना होगा आप ये समझो कि जैसे सेमेस्टर 1 में जो सप्ली लगेगा उसकी इस एग्जाम आप ऑड सेमेस्टर में ही दे सकते हो, तो मतलब अभी सेमेस्टर 2 के साथ आपको देने का कोई लोड नहीं है। जब आप सेमेस्टर 3 में चले जाओगे तब जाके ये एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो मेरे को बताना लगा, इंपॉर्टेंट है। ये वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर से शेयर कर दीजिएगा ताकि सब इस बात के लिए अवेयर हो जाए और सब लोग को all the best from my side. Take care and bye bye. हम लोग मिलेंगे अगर आपने कोर्स में एनरोल किया तो क्लास में, वरना यूट्यूब चैनल में मिलते रहेंगे। Bye bye.